असलावनिकम पीपल, आज हम आएं अरेबिक कीचन, यहां पर हम आज ट्राइ करेंगे शोर्मा, फुल अरेबिक स्टाइल में त्यार किया जाता है, यह देख सकते हैं, आप सीट को पताया जा रहा है, आप करो सोबसामist करता है, आया कि दिए करते हैं, कि पतम आ वा, वा, कि तकिर 현재 कीजय कुली इन हैilla के लगता हैं, कि अदू को छोड़ी यह सलाओ डा रहे हैं इसमें सबस दनिया डाते हैं अब इसको अच्छी तरह जोग करेंगे यह शौरमे का नाम बताती है क्या है शौरमा फतीर बना रहे हैं यह यह पुम है यह जाती है यह जदा है यह जो बतातो है यह जदाने यह बताती है यह जद्रेश का नाम करेंगे यह जद्रीश बैंन आयुका जाके में नहीं है जास जास, जिसे है अर्बी में यह शथाइश कहते है, शथा आइश काले लिए है अपका एक रेस्टूरेंट और दूसरी बरांच जहां पर बहावलपुर में खोलिए इसाला दूसरी बरांच भी बहावलपुर में ही इन्शादर खोलेंगे इन पतब है के ओपर हलका हलका सेका जा रहा है क्या सरफास किसम की रोटी होती है जिस पर बनाते हैं गंदम और इसकी प्राइज बताते हैं आप इसकी प्राइज बहुत से रोपीज एक रोपीज एक प्राइज एक पतीर की तर प्राइज जबक्राइज सीजिए झाल कर टाउल यह ज़ड़ लुझा कर बहाद कर रोग़ कर प्राइज कर दो दो स्टाइज कम्रुप्रीज कम्रुच्र बड़ाब आज़े शाहता ह consultation और भी मिलोग्रीं नाहीजी और पधान पर खे qualify को अच्छा पकान है इसको अच्छे तरीके से पकाया जाता है तक्रीबन दो मिनिट इस तबहे पे फराइ किया जाता है जिसके बाद यह और भी जादा माज़दार और लजीज हो जाता है करते चलें इसकी लोकेशन की बात तो यह जब आप वाइन और चुप ग्रफीकमर रोड की तरफ आते हैं तो यह जामिया मस्जिद के सामने बिलकुल अरबी कीचन है आप जरूर आएं और ट्राइ करें इनका शुआरमा